किर्सी पृतियोगी परिक्षाओं के लिए अती महत्पूर प्रिस्ण पहला कि धनिया का फूल है दा कोरियेंडर फ्लोबर इज पहला ओप्षन केपिटूलम दूसरा ओप्षन इस्पेडिक्स तीसरा ओप्षन केटकिन चोथा ओप्षन अम्बेल तो इसका राइट आंसर है दी अम्बेल अगला प्रिस्ण निम्न में से कौन सी फसल में रेटूनिंग की जाती है रेटूनिंग इस प्रैक्टिस्ड इन बिच अप दा फॉलोविंग क्रॉप्स पहला ओप्षन है ज्वार दूसरा ओप्षन है रागी तीसरा ओप्षन है सूरज मुखी चोथा ओप्षन है गन्ना तो इसका राइट आंसर होगा दी गन्ना अगला प्रिस्ण मूंग में पुंके सरों की संख्या होती है नम्मर ओप इस्टे मन्स इन ग्रीन ग्रीन ग्राम इज पहला ओप्षन है पाँच दूसरा ओप्षन है आठ तीसरा ओप्षन है दस चोथा ओप्षन है बारा तो इसका जो है राइट आंसर होगा सी वाला दस नाइन प्लस बन अगला प्रिस्ण है कि कलस पादप पिचर प्लांट इज तो कलस पादप है पहला ओप्षन परजीवी दूसरा उप्सन सहजीवी, तीसरा उप्सन सौपोसी, चोथा उप्सन कीट आहरी तो इसका जो राइट आंसर होगा D. कीट आहरी, इंसेक्टिवोरस, अगला प्रिशन कि इलाबादी सपेदा निम्न की एक किस्म है इलाबादी सपेदा is the variety of पहला उप्सन आम, दूसरा उप्सन अंगूर, तीसरा उप्सन केला, चोथा उप्सन अम्रूद तो इसका जो राइट आंसर होगा D. अम्रूद अगला प्रिशन कि सरीर के कौन से रंग से बदाबरी भेस को पहचाना जाता है तो इसका सही आणसर होगा अगला प्रिशन कि निम्नाम कित में से गाय के किस सरीर भाग पर गलकंबल होता है तो डूलेप is located on which body part of a cow among the following पहला उप्सन है पिछली टांगों के मद्ध, दूसरा उप्सन है सींगों के मद्ध, तीसरा उप्सन है अगली टांगों के मद्ध, चोथा उप्सन है गर्दन के नीचे तो इसका जो राइट आंसर होगा गर्दन के नीचे दी वाला अगला प्रिशन निमनाम कित में से कौन सा चारा दिवदलिये है विच वन अमंग दा फॉलोविंग इज लेग्यूमिनस फोडर पहला उप्सन है मक्का, दूसरा उप्सन है ज्वार, तीसरा उप्सन है जै, चोथा उप्सन है लोबिया इसका राइट आंसर होगा, डी लोबिया अगला प्रिशन इनमें कद्दू बरगिये है, तो विच वन इस कुकुरबिट्स पहला उप्सन है मतर, दूसरा उप्सन है भिंडी, तीसरा उप्सन है लोकी, चोथा उप्सन है गाजर तो इसका राइट आंसर होगा C, लोकी, बोटल गार्ड अगला प्रिसन इन में से कोल क्रोप है तो which one is कोल क्रोप पहला उप्सन है गाठ हो भी दूसरा उप्सन है खरबूजा तीसरा उप्सन है सकरकंद चोथा उप्सन है मूली तो इसका जो राइट आंसर होगा एवाला गाठ हो भी वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद